जैसे जैसे लोकसभा चुनाव नजदीक आते जा रहे हैं, इंडिया गठबंधन की डगर और भी ज्यादा मुश्किल होती जा रही है। मोदी के खिलाफ बने इस गठबंधन की अब सांसें फूलने लगी हैं और किसी भी पल इसका दम घुट सकता है, क्योंकि इस गठबंधन में जान फूंकने वाले दलों के बीच में हिस्सेदारी की जंग छिड़ी हुई है। कैमरे के पीछे सियासी लड़ाई और कैमरा देखते ही जो एकता का ढोंग रचा जा रहा है, उसका खेल भी अब पूरी तरीके से खत्म होने वाला है। इस सब के बीच में इंडिया गठबंधन को एक और तगड़ा झटका लगने की खबर सामने आ रही है, जिसकी वजह से विपक्षी दलों के बीच में मातम सा पसरा हुआ है। और ये झटका दोस्तों ऐसे दौर में लगा है जब ये गठबंधन सीट शेयरिंग की लड़ाई में फंसा हुआ है। इंडिया गठबंधन को क्या बड़ा झटका लगा है, इसके बारे में हम विस्तार से जानेंगे। और इसके अलावा महाराष्ट्र में शिवसेना पर दावेदारी की लड़ाई को लेकर के सुप्रीम कोर्ट से बहुत बड़ी खबर है, उसका भी हम राजनीतिक विश्लेषण करेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे विनम्र निवेदन है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करें। देखते रहिए मुद्दा गरम है। पहले बात कर लेते हैं इंडिया गठबंधन को लगे बड़े झटके की। बहुजन समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष मायावती ने अपने अड़सठवें जन्मदिन के मौके पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके बड़ा ऐलान किया है कि उनकी पॉलिटिकल पार्टी आगामी लोकसभा चुनाव में अकेले ही चुनाव लड़ेगी, न तो वो इंडिया गठबंधन के साथ में गठबंधन करेगी और ना ही एनडीए के साथ। उन्होंने बताया कि वो इस चुनाव को दलित और पिछड़े वर्गों के दम पर लड़ेगी, जैसा उन्होंने साल 2007 में किया था और अपने ही दम पर सरकार बनाई थी उत्तर प्रदेश में। उन्होंने कहा कि वो देश की जातिवादी, पूंजीवादी, संकीर्ण सांप्रदायिक सोच रखने वाली सभी पॉलिटिकल पार्टी से दूरी बनाएंगी। इसके साथ ही उन्होंने 2007 के यूपी चुनावों का जिक्र करते हुए कहा कि अगर चुनाव 2007 की तरह फ्री एंड फेयर होता है तो जिसमें ईवीएम जैसी किसी प्रकार की धांधली नहीं की गई थी, तो इस बार भी उनकी पॉलिटिकल पार्टी लोकसभा के आम चुनाव अकेले ही लड़ करके राज्य में बेहतर प्रदर्शन करेगी। मायावती ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि BSP गठबंधन न करके चुनाव अकेले इसलिए लड़ती है क्योंकि इसका सर्वोच्च नेतृत्व एक दलित के हाथ में है, जिनके प्रति जातिवादी पार्टियों की मानसिकता अभी तक भी नहीं बदली है। यही वजह है कि जब बसपा गठबंधन करती है तो उसका वोट पूरा गठबंधन वाली पार्टी को चला जाता है, लेकिन उनका अपना बेस वोट, विशेष करके अपर कास्ट का वोट बसपा को समर्पित नहीं हो पाता है। उन्होंने कहा कि बसपा अब किसी को फ्री में समर्थन नहीं देगी, लेकिन चुनाव के गठबंधन के बारे में विचार करेगी। इस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने अपने पुराने सहयोगियों akhilesh yadav को गिरगिट बताया है। आपने देखा होगा कि पिछले कुछ समय से मायावती पर लगातार अखिलेश यादव हमलावर हैं, तो ऐसे में मायावती कैसे चूक सक, चूक सकती हैं, इसलिए उन्होंने अखिलेश यादव को गिरगिट करार दिया। उन्होंने कहा कि अखिलेश यादव गिरगिट जैसे रंग बदलते हैं, इसलिए इनसे बचकर के रहना चाहिए। मायावती ने साफ किया कि जो खबरें फैलाई जा रही हैं कि वो संन्यास लेंगी, वो बिल्कुल गलत है। उन्होंने कहा, मैं अभी संन्यास लेने वाली नहीं हूं, मैं अंतिम समय तक पार्टी को मजबूत बनाने का काम करती रहूंगी। उन्होंने राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा पर जवाब दिया। उन्होंने कहा कि मुझे निमंत्रण मिला है, लेकिन मैंने वहां न जाने का निर्णय लिया है। मैं पार्टी के कार्यों में व्यस्त हूं, लेकिन जो भी कार्यक्रम होने जा रहे हैं हमें ऐतराज नहीं है। यानी कि सीधे तौर पर नाना करते हुए मायावती ने इंडिया गठबंधन को ठेंगा दिखा दिया और भाजपा के काम की सराहना की है। उन्होंने कहा कि आगे चलकर के बाबरी को लेकर के कोई फैसला हुआ तो उसका भी स्वागत करेंगे। आपको बता दें कि आगामी लोकसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश की 80 लोकसभा सीटों का अहम रोल रहेगा। ऐसे में हर पॉलिटिकल पार्टी अपना नेटवर्क मजबूत करने के लिए गठबंधन कर रही है। भाजपा को हराने के लिए विरोधी तो हर दल को अपने साथ में यानी कि इंडिया गठबंधन में जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उनकी जो युक्तियां हैं मायावती की बसपा के पास में नहीं चल पाई। उन्होंने इस गठबंधन का हिस्सा बनने से सीधे तौर पर इनकार कर दिया है। जो इंडिया गठबंधन मायावती के हाथी पर चढ़कर के उत्तर प्रदेश में सफर करने के बारे में सोच रहा था, उस सोच में दरअसल मायावती के इस ऐलान ने पलीता लगा दिया है, जिसकी वजह से इंडिया गठबंधन में अब सन्नाटा पसरा हुआ है। उधर अखिलेश यादव पहले ही कह चुके थे कि अगर मायावती इंडिया गठबंधन का हिस्सा बनती हैं तो फिर वो नहीं बनेंगे। अब रुख कर लेते हैं सुप्रीम कोर्ट से आ रही बड़ी खबर का। महाराष्ट्र में शिवसेना बनाम शिवसेना की लड़ाई अभी खत्म नहीं हुई है। उद्धव ठाकरे पार्टी पर अधिकार को लेकर के एक बार फिर से सुप्रीम कोर्ट पहुंच चुके हैं। उन्होंने पार्टी के अधिकार पर स्पीकर के फैसले को गलत माना है और दावा किया है कि शिवसेना पर असल अधिकार उनका ही है। याचिका में दावा किया गया है कि उद्धव ठाकरे गुट ही असली शिवसेना है। कोर्ट में दरअसल जो है अभी तक इस तारीख की सुनवाई को लेकर के कोई भी डेट मुकर्रर नहीं की गई है। उनकी तरफ से ये पिटीशन डाल दी गई है। महाराष्ट्र विधानसभा अध्यक्ष राहुल नार्वेकर ने हाल ही में कहा था कि जो 22 जून 2022 को पार्टी के भीतर प्रतिद्वंदी गुट उभरने पर एकनाथ शिंदे के नेतृत्व वाला गुट ही असली शिवसेना है। स्पीकर ने शिंदे और उद्धव ठाकरे के नेतृत्व वाले दोनों गुटों के किसी भी सदस्य को अयोग्य ठहराने से भी इनकार कर दिया था। उद्धव ठाकरे गुट ने स्पीकर से शिंदे गुट के 16 विधायकों को अयोग्य घोषित करने की मांग की थी, जिसे स्पीकर ने सिरे से खारिज कर दिया था। 10 जनवरी को महाराष्ट्र विधानसभा के स्पीकर राहुल नार्वेकर ने ऐलान किया था कि शिंदे गुट ही असली शिवसेना होगी। पार्टी को बाला साहेब ठाकरे ने बनाया था और कथित रूप से आपसी मतभेद के बाद एकनाथ शिंदे ने कई विधायकों को लेकर के पार्टी से किनारा कर लिया था। इसके बाद में उन्होंने शिवसेना पर भी दावा ठोक दिया और उद्धव ठाकरे को पार्टी से बेदखल करने की एक बड़ी कोशिश की थी। बाद में एकनाथ शिंदे ने भारतीय जनता पार्टी के साथ में मिलकर के महाराष्ट्र में सरकार बनाई और वो अभी महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं। स्पीकर राहुल नार्वेकर ने माना कि बगावत के समय एकनाथ शिंदे गुट को पार्टी के तकरीबन चौवन विधायकों में सैंतीस विधायकों का समर्थन था। बीते साल चुनाव आयोग ने अपने एक फैसले में पार्टी के नाम और चुनाव चिन्ह पर शिंदे गुट का अधिकार माना था। सुप्रीम कोर्ट में दायर अपनी याचिका में उद्धव ठाकरे ने स्पीकर के फैसले को सुप्रीम कोर्ट का अपमान माना है और कहा है कि स्पीकर कोर्ट के फैसले को नहीं समझ सके। उनका कहना है कि यह मामला विधायकों की अयोग्यता का था, लेकिन उन्होंने अपने हिसाब से फैसला सुनाया। यानी कि उद्धव ठाकरे ये कह रहे हैं कि एकनाथ शिंदे के साथ में मिलकर के राहुल नार्वेकर ने साठगांठ की और जो ये फैसला है वो निष्पक्ष बिल्कुल भी नहीं है, ये पॉलिटिकली मोटिवेटेड है। लिहाजा इस फैसले को अब उद्धव ठाकरे गुट ने सुप्रीम कोर्ट में दरअसल चैलेंज किया है और सुप्रीम कोर्ट से गुहार लगाई है कि आप इस मामले की सुनवाई करें और ताकि इस पूरे के पूरे प्रकरण में एक संवैधानिक तरीके से न्याय दरअसल मिल जाए। अब यहां पर दिलचस्प बात यह है कि 50 प्लस जो विधायक हैं उसमें 35 प्लस विधायक तो एकनाथ शिंदे के पास में है, तो ऐसे में जाहिर तौर पर अगर बहुमत के आधार पर अगर फैसला सुनाया जाता है तो एकनाथ शिंदे का हक शिवसेना पर ज्यादा है as compare to Uddhav Thackeray. तो इंडिया गठबंधन को भी बहुत बड़ा झटका लगा है, जिसकी उम्मीद नहीं थी इन लोगों को। लगातार मायावती से संपर्क साधा जा रहा था और कोशिश की जा रही थी कि किसी भी तरीके से इंडिया गठबंधन में मायावती को शामिल किया जाए, लेकिन इंडिया गठबंधन को ठेंगा दिखाते हुए मायावती ने दरअसल एकला चलो की राजनीति अपनाने का बड़ा फरमान जारी कर दिया और राम मंदिर को लेकर जिस तरीके का उन्होंने जिक्र किया है वो भी इंडिया गठबंधन के गले से नहीं उतर रहा है। बहरहाल इस पूरे के पूरे प्रकरण को लेकर के आपकी क्या राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे बड़े अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, साइड बने बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जैसे ही मैं कोई नया अपडेट लेकर के आऊं तो इसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिले।